पूरे दिन आपको किन-किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपाईयों को करके आप परिशानियों जे छुटकारा पासकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास चो आज का राशिफल मेश राशि आज आप अपनी निजी परस्तितियों को ध्यान में रख कर पूंजी निवेश करें किसी के दबाओं में ना आएं समानला आपके योग बनेंगे अनावशक खर्चों से बचें व्यापार में समय बद्ध तरीके से कारी करें उपाय आज मूंगे की माला धारन करें माथे पर लाल चंदन लगाएं व्रिशब राशी आज व्यापार में अच्छी आमदनी होने के योग हैं आर्थिक मामलों में सोच समझ कर नर ने लें जल्द बाजी में पूंजी निवेश ना करें पुरानी समय से रुका हुआ धन प्राप्थ होगा उपाय आज माता लक्षमी की आराद ना करें उन्हें घर में बनी खीर का भोग लगाएं इस तरी जाती का सम्मान करें मिथुन राशी आज व्यापार में आमदनी बढ़ाने के प्रयाज सफल होंगे रुका हुआ धन वापस मिलेगा कोई कीमती वस्तु खरीदने की योजना सफल होगी उपाई अपने पूजा घर में इस्वटिक की गडिश्टी की स्थापना करें उनके सामने ओम गड़पते नमह मंत्र का पाट करें करक राशी आज ससुराल पक्षसे वस्त्र धन प्राप्त होने के योग हैं किसी कीमती वस्तु के गुम अत्वाचोरी होने के योग हैं आर्थिक शित्र में उतार चड़ाब जैसी इस्थिती रहेगे धन संचय करने में परिशानी होगी उपाई आज इस्वटिक के शिवलिंग का अभिशे करें और भगवाज शिव को बेल पत्र अर्पित करें सिंग राशे आज विदेश देवा से जुड़े लोगों को विशेश लाव प्राप्त होगा किसी अधूरी कारे के पूरे होने से आर्थिक स्थिती में सुधार होगा व्यापार में नए सहियोगी लावकारी सिद्ध होगे नौकरी में अधिनस्त लावकारी सिद्ध होगा उपाई शनी चालीसा का पाट करें गरीब निर्धन लोगों की यथा समभव सहायता करें कन्या राशी आर्थिक स्थित्र में किये गए प्रयासों में सपलता प्राप्त होने की संभावना बन रही है वाहन, मकान, आधि संपत्ती खरीदने की योजना बनेगी आर्थिक मामलों में सोच समझ कर निने ले उपाई, आज काले घोडे की नाल का छला दाहीने हाथ में धारण करें तुला राशी, आज आर्थिक मामलों में योजना बद्रूप से कारी करने से लाबकारी संकेत प्राप्त होंगे अपनी परस्तियों को ध्यान में रख कर पूंजी निवेश आधि करे व्यापार में लगन के साथ कारी करें किसी के बहकावे में ना आए उपाई, आज के दिन गुरुजनों एवं ब्रामडों की सेवा करें पीला रुमाल पास रखें व्रिश्यक राशी, आज आज आपकी आर्थिक स्थिती में सुधार होगा जमा पूजी के धन में व्रिधी होगी धन के लेन देन में साभानी बढ़तें वाहन खरीदने की योजना बनीगी उपाई, आज सूरिदेव के आज के पुष्पों से पूजा करें धनु राशी, व्यापार में लाब के अफसर प्राप्त होंगे कोट कचेरी के निर्णे आपके पक्ष में आने से पहले धन संपत्ति आपको मिलेगी व्यापारिक सहयोगी लाब कारी सिद्ध होंगे उपाई, आज दूद, चावल और मिश्री का दान करें मकर राशी, आज एकाएक रुका हुआ धन वापस मिल सकता है ससुराल पक्ष से आपको धन एवं संपत्ति का लाब होगा व्यापार में अतिदिक जोखिम लेने से बचे आज कोई केमती बस्तु चोरी हो सकती है उपाई, सोनी को आग में लाल कर दूद से भुजाएं वा दूद पियें कुम्भ राशे, आर्थिक पक्ष चिंतनिय बना रहेगा धन संपत्ति के मामले में व्यर्थ तनाओं बढ़ सकता है व्यापार में अधिक महनत के बावजूद अपेक्षित आयन ना होने से मन खिन रहेगा उपाए, प्रतिक कारे मीठा खाकर अथ्वा जल पीकर करें मीन राशे, आर्थिक मामलों में सूजबूच से काम ले पूंजी निवेश समय एवं परिसितियों का आकलन करके ही करें नौकरी में पदोन्नती के साथ वेता नेवं सुख सुविधा भी बढ़ेगी माता पेता से अपेक्षित आर्थिक मदद प्राप्त होगे उपाए, किसी साधू से तावीज ना ले जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सावित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपीदन चारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तवाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे हैं से नियूस भारत के साथ हर काबर आपके साथ आपके हाथ